Hey guys, welcome to civil quick bite. तो आज MP HISTORY का LEC.4 है अपना, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मॉडर्न नेम। ये थोड़ा एक एक्स्ट्रा टॉपिक है, मतलब एक्स्ट्रा तो नहीं है, उससे थोड़ा हटकर जो अपनी लिंक चल रही थी। पहले मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि modern name of ancient cities, जो भी एंशिएंट सिटीज़ थी, पुरानी सिटीज़ थी, उनके आज एट प्रेजेंट में मॉडर्न नेम क्या हो गए हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, उसके बाद अपन अपने टॉपिक पर लौट कर आ जाएँगे वापस। ठीक है, तो चलो मैं आपको बताता जाता हूँ, आप देखते जाइएगा बस। ठीक है, चलिए सबसे पहले है, सबसे पहले है विराटपुरी। तो विराटपुरी, विराटपुरी, विराटपुरी का अभी मॉडर्न नेम क्या है? सुहागपुर। ठीक है, उसके बाद है महिष्मती। महिष्मती का, अ, मॉडर्न नेम है महेश्वर। फिर इंद्रपुर, दैट इज इंद्रप्रस्थ, इंद्रप्रस्थ। ठीक है, ये महाभारत वाला इंद्र, इंद्रप्रस्थ ही समझ के चलिए आप, इंद्रप्रस्थ। तो इसका क्या है मॉडर्न नेम? आज इंदौर है ये। उसके बाद कुंटलपुर, कुंटलपुर का मॉडर्न नेम है किंदिया। देन उज्जैनी, पहले बोलते थे उज्जैनी, आई, आई एक्स्ट्रा लग जाता था, अब क्या बोलते हैं अपन? उज्जैन। ठीक है, फिर है Bhojtal, uh, that is present Bhopal. Then Dhara, Dhara Nagari, that is Dhar. Then, uh, Bahata, that is Bharhut, Bharhut, Bharhut आपने सुना होगा, पीछे अपन ने जब पढ़ा था, तो भरहुत एट प्रेजेंट का क्या है? रीवा है। फिर, फिर है अच्छारा, अच्छारा क्या है एट प्रेजेंट का? सतना है। और, आ, काकाव्य, काकाव्य दैट इज, दैट इज ककौन, ककौंड बोट, ककोंड बोट, ककोनो, ककोंड बोट। ठीक है, तो ये एट प्रेजेंट का क्या है? सांची है। ठीक, तो ये अपने होगा एंशिएंट नेम, इस साइड लेफ्ट साइड में होगा सारे एंशिएंट नेम और राइट साइड में होगा सारे मॉडर्न नेम। तो ये आप इसको ध्यान में रखिए। चलिए अब अपन आते हैं वापस अपने टॉपिक पर। तो आज अपन बात करने वाले हैं MP under epic age and MP under epic age. ठीक है, तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ते जाएँगे, जो भी बात इंपॉर्टेंट लगी वो अपन हाईलाइट करते जाएँगे। पहला point, various places, regions and their role in the history of MP are illustrated in the epics that is Ramayana and Mahabharata. ठीक है, तो अलग-अलग जो भी सीन हुए थे, अ, हिस्ट्री में, अ, इस टाइम पर जो भी अपने, अ, वेरियस रोल्स एंड हिस्ट्री में रिलेटेड जो भी इलस्ट्रेशंस वगैरह जो भी देखने को मिले वो हमें कहाँ से देखने को मिले? दो एपिक से मेनली, रामायण एंड महाभारत से। ठीक है, अकॉर्डिंग टू मिथ। अब देखो ये भी बात मिथ पे ही चलेगी, माना कि हिंदू धर्म में इसको बिल्कुल ग्रंथ के रूप में ले, लेकर चलते हैं, लेकिन यहाँ पर हम मिथ ही मानकर चलेंगे क्योंकि हम पढ़ रहे हैं MP की हिस्ट्री। यहाँ पर बिल्कुल वैलिड प्रूफ होगा तभी कुछ माना जाएगा, वरना मिथ में ही लेके जाएगा। और मिथ क्यों ले रहे हैं? क्योंकि Tulsidas ji received the blessing of Lord Rama. तो तुलसीदास जी को क्या हुआ? सपना आया, receive the blessing, sorry blessing of Lord Rama in Chitrakoot. तो उन्हें आशीर्वाद मिला, अ, भगवान राम का चित्रकूट में, ये बताया गया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, Lord Rama spend most of the time of his vanvas in the dense forest of Dandakaranya, Bastar and Mahakantar. ठीक है, तो देखिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या बात इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे अपन। यहाँ पर कुछ विवाद नहीं करने वाले हैं कि रामायण में ऐसा था अब ऐसा, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो अपना MP HISTORY में दिया है मैं वही बात बता रहा हूँ, अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं किया है। यहाँ जो अच्छी स्टैंडर्ड बुक है और जो स्टैंडर्ड कंटेंट है ऑनलाइन वहीं से लेके मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो देखिए वो क्या बता रहे हैं कि, अ, ये कौन बता रहा है, ये बता रहा है अपन को तुलसीदास जी बता रहे हैं। ठीक है, तो मतलब तुलसीदास जी के ये रामायण का जो अब मैंने बताया ना दो एपिक हैं, रामायण और महाभारत, अब उसके अंदर जो भी बातें हैं वो अपन यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं इन पॉइंट्स में। तो देखिए Lord Ram spend most of, uh, most of the time of his vanvas in the dense forest of Dandakaranya. तो ये क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि MP में, uh, उस टाइम पर देखो MP कहाँ तक था, छत्तीसगढ़ MP एक ही था, तो दंडकारण्य अब कहाँ है एट प्रेजेंट का बस्तर है। तो, अ, भगवान राम ने सबसे ज़्यादा टाइम फॉरेस्ट में कहाँ बिताया था, दंडकारण्य में, एंड, एंड महाकंतर, एंड महाकंतर। ठीक है, सेकंड पॉइंट आइए। नेक्स्ट पॉइंट है रावण किडनैप गॉडेस सीता। अब देखो ये अपना रामायण से लिंक करते हुए चलना, लेकिन ये पूरी रामायण की तरह नहीं है। एट प्रेजेंट में जब अपन रामायण पढ़ते हैं उसमें मैं अभी आपको बताऊंगा क्या चीज़ अलग है। तो देखो Ravan kidnap goddess Sita and took her to his state Lanka. ठीक है, सीता माँ को उसने किडनैप किया रावण ने और कहाँ ले गया, लंका ले गया। This Lanka is assume to be located near Jabalpur और अमरकंटक। तो देखा ये पॉइंट अलग है। तो ये जो लंका बता रहे हैं ना MP HISTORY में, ये बता रहे हैं ये कहाँ पर लोकेटेड थी, ये जबलपुर और अमरकंटक में लोकेटेड थी, जबलपुर और अमरकंटक में लोकेटेड थी। तो ये श्रीलंका साइड में लोकेटेड नहीं थी। ठीक है, तो इसलिए थोड़ी सी अलग है, थोड़ा सा यहाँ पर कॉन्ट्राडक्शन भी आ सकता है, लेकिन आपको इस चीज़ को ध्यान में नहीं रखना है। हमें जो कंटेंट मिला है हम वही चीज़ पढ़ेंगे। यही चीज़ एग्जाम में आएगी कि MP HISTORY के अकॉर्डिंग रावण की लंका क्या थी, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो क्या थी, जबलपुर और अमरकंटक साइड का एरिया था। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब आगे बताते हैं आपको। आगे है goddess Sita had given birth to the twins sons. ठीक है, तो अच्छी बात यह है कि यहाँ पर भी नाम वही रखा है, Lav and Kush, Lav Kush in Valmiki's ashram. तो सीता माँ ने दो बच्चों को, दो ट्विन बच्चों को जन्म दिया जिनका नाम था लव कुश, और वो कहाँ पर हुए, वाल्मीकि आश्रम में। चलो ये चीज़ तो हम जानते ही हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। This ashram is assume to be located at bank of river Tons. अब देखिए फिर थोड़ी सी बात अलग है कि अब कोई पूछे कि वाल्मीकि जी का आश्रम कहाँ था MP HISTORY के अकॉर्डिंग, तो कहाँ था, था कहाँ पर था, नियर रिवर, अ, नियर, अ, सॉरी, अ, कहाँ पर था, बैंक ऑफ रिवर टॉन्स। ठीक है, तो किस जगह लोकेटेड था, located at the bank of river Tons, Tons that is Tamasha as mentioned in Ramayana. तो जो रामायण बुक है इनके अकॉर्डिंग उसमें क्या दिया था, उसमें टॉन्स का नाम दिया तमाशा, विच ओरिजिनेटेड फ्रॉम, जो कि कहाँ से ओरिजिनेटेड हो रही थी, अमरकंटक से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट।
Later on Kush ruled over south Khushal. जो लव कुश में से कुश थे ना, कुश ने कहाँ पर राज्य किया? कुश जी ने राज किया कहाँ पर? साउथ कुशाल में। South Kushal that is present का क्या है? छत्तीसगढ़ है। And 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 Shan Bughati and Shan Bughati. अब ये शान बुघाती कौन है? सन ऑफ शत्रुघ्न। तो आपको पता है ना, राम जी के चार भाई थे, राम जी के चार भाई थे, उनमें से एक थे शत्रुघ्न। तो शत्रुघ्न का बेटा था ये शान भुगाती। तो शान भुगाती ने कहाँ पर राज किया? इन्होंने किया विदिशा में, ठीक है। तो कुश ने किया एट प्रेजेंट की छत्तीसगढ़ में, that is south Kaushal, और शान भुगाती, और शान भुगाती ने किया कहाँ पर? विदिशा में। चलो नेक्स्ट पॉइंट। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, किसने कहाँ पर राज्य किया, ठीक है। तो ऐसे ही नहीं हम फालतू पढ़ रहे हैं इसको, ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट है। माना कि मिथ्या पर बेस्ड है, लेकिन ये पूरी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसलिए अपने लिए MP under epic age important हो जाता है। चलो जल्दी से अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, this time a tribe Nishad was, एक ट्राइब थी जिसका नाम था Nishad, was ruling over a state located in the forest of Satpura, Satpura and Vindhyachal, ठीक है। तो ये ट्राइब कहाँ पर थी? सतपुड़ा और विंध्याचल के फॉरेस्ट में लोकेटेड करती थी, ठीक है। After the completion of Treta Yuga, अब देखो युगों की बात आ रही है। त्रेता युग मतलब ये माना गया था कि रामायण का जो टाइम था ना वो त्रेता युग था। तो जैसे ही त्रेता युग कंप्लीट हुआ, Dwapar Yuga started with a war of Mahabharata. इसके जस्ट बाद आया द्वापर युग। तो एम पी जी के के अकॉर्डिंग, तो MP HISTORY के अकॉर्डिंग ये बताया कि पहले रामायण आई, उसके बाद आई महाभारत। लेकिन अब जब आप इंडिया की हिस्ट्री पढ़ोगे ना तो कुछ अलग देखने को मिलेगा। चलो वो चीज़ अपन बाद में डिस्कस करेंगे, अभी आगे चलते हैं। तो क्या हुआ, फिर द्वापर युग शुरू हुआ जिसमें महाभारत का युद्ध शुरू हो गया। अब पॉइंट्स देखिए आगे। Some state of MP took part in the war with opposite side, ठीक है। States of Bundelkhand and Baghelkhand, Bundelkhand and Baghelkhand region supported the Pandavas, ठीक है। तो क्या हुआ, बुंदेलखंड और बघेलखंड का जो रीजन था, इन्होंने क्या किया, इन्होंने पांडवों को सपोर्ट किया। तो महाभारत आई होप आप सब लोग जानते होंगे, पा, पांडव और पांडव और कौरवों का जो युद्ध चला था उसमें पांडव ये सब जो भी थे आप सब जानते हैं इसके बारे में। मैं डायरेक्ट पॉइंट पर आता हूँ कि पॉइंट ये है कि बुंदेलखंड और बघेलखंड का जो रीज़न था ना, इन इस साइड के जो रीजन के लोग थे, इन लोगों ने पांडव को सपोर्ट किया था। कहाँ पर, जब महाभारत की वॉर चल रही थी, ठीक है। तो कौन कौन से स्टेट थे जिन्होंने पांडव को सपोर्ट किया था, वो तो मैंने रीज़न बता दिया, बुंदेलखंड एंड बघेलखंड। अब इनके अंडर में कौन कौन से स्टेट्स आते थे, तो देखो वत्स, काशी, छेदी, कौरुष और दश दशराना एंड मत्स्य एंड मत्स्य। तो ये ये सारे स्टेट्स थे जिन्होंने पांडव को सपोर्ट किया। अब देखो स्टेट इन मालवा रीजन, जो मालवा रीजन के स्टेट थे ना, उन्होंने कौरवों को सपोर्ट किया, supported Kaurava in the war. तो देखिए स्टेट, अब मालवा रीजन में कौन कौन से स्टेट आए थे वो बताओ। तो कौन कौन थे उस टाइम पर, महेशमती, अवंती, भोज, विदर्भ और किथा किथांक किथांक then Nishad and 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 Vasvi and Vasvi. तो इन सभी स्टेट ने किसको सपोर्ट किया? कौरव को सपोर्ट किया। तो क्वेश्चन आ सकता है कैसा भी, ये पूछ सकते हैं कि एंशिएंट हिस्ट्री में, MP की एंशिएंट हिस्ट्री में पांडव को सपोर्ट करने वाले कौन कौन से स्टेट्स थे, तो आप ये बता देना, इसलिए इन सबको आप ध्यान में रखना। फिर ऐसी कौरवों को सपोर्ट करने वाले कौन से स्टेट थे या रीजन कौन सा था, तो मालवा रीजन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। The main cities during Mahabharat age were Mahishmati, Ujjaini, Kundalpur and Viratpur, ठीक है। तो ये सारी क्या थी, मेन सिटीज़ थी उस टाइम की, मतलब स्ट्रॉन्ग सिटी होंगी या ये कैपेबल होंगी सारी चीज़ों में, ठीक है ना। जो भी युद्ध के लिए जो भी चीज़ें लगती होंगी या जो भी रिसोर्सेज होंगे उनमें ये मेन सिटीज़ थी, ये सब कैपेबल थी, ठीक है, इसलिए इनके नाम दिए गए हैं। चलो अपन बात करते हैं महाजनपद एज की। तो महाजनपद एज क्या था, इसके बारे में बात करते हैं। चलो इन द, वेट कीजिएगा एक मिनट, चलो in the last period of Vedic age there were almost sixteen Mahajanpad. तो वैदिक एज के लास्ट पीरियड में कितनी, सोलह महाजनपद थी। This period was known as Mahajanpadas age. तो इस पीरियड को हमने क्या बोला, महाजनपदास एज बोला, ठीक है। Among sixteen Mahajanpad Chedi that is Bundelkhand and Avanti that is Ujjain belong to MP. तो इन सोलह महाजनपद में से दो महाजनपद MP को बिलोंग कर रही थी, ठीक है, जो कि है छेदी और अवंती। चलो अब बात करते हैं अपन छेदी महाजनपद की। तो छेदी महाजनपद के बारे में पढ़ना शुरू कर रहे हैं। आज अपन बात करेंगे सिर्फ छेदी महाजनपद की और अपने अगले लेक्चर में अपन बात करेंगे अवंती की। तो सुनिए, पहले छेदी के बारे में सुन लेते हैं आज, ठीक है। It is extended to the eastern part of Bundelkhand. तो छेदी डायनेस्टी कहाँ तक एक्सटेंडेड कर रखी थी, eastern part of Bundelkhand. Its capital was Shaktimati. तो इनका कैपिटल क्या था, शक्तिमती। ये जितनी भी चीज़ अंडरलाइन कर रहा हूँ ये सब इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उसकी कैपिटल क्या थी, Shaktimati. One of its branch was initiated in Kalinga Orissa, जो कि एट प्रेजेंट का क्या है, उड़ीसा। तो इसकी एक ब्रांच इनिशिएटेड कहाँ पर हो गई थी, कलिंगा में। Next point, the king Kharavela was the very famous king of Kalinga. Kalinga के बहुत फेमस किंग कौन थे, किंग खारवेल, ठीक है। Next point, the head of Shishupal that is sorry the head of Shishupal was cut down by the Lord Krishna. तो ये आपने सुना होगा महाभारत में भी कि शिशुपाल का सिर किसने काटा था, श्री कृष्ण ने काट दिया था। तो किंग ऑफ छेदी डायनेस्टी था, जो शिशुपाल था वो क्या था, छेदी डायनेस्टी का राजा था एक। तो ये बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इनका सिर किसने काट दिया था, लॉर्ड कृष्णा ने। Thereafter Chedi dynasty become weakened. उसके बाद में क्या हुआ, छेदी डायनेस्टी एकदम वीक हो गई थी, एकदम uh, बिल्कुल अपने एंड पर आ गई थी। एंड मगध कैप्चर्ड इट, और मगध ने क्या किया था, छेदी डायनेस्टी को कैप्चर्ड कर लिया था। तो आज अपन यहीं तक रखते हैं, एक बार पूरा देख लेते हैं आज के लेक्चर में हमने क्या क्या देखा।
तो देखिए शुरुआत हमने करी यहाँ से कि हमने देखा सबसे पहले एंशियंट एंड Modern cities कौन-कौन सी हैं, ठीक है। ये हमने सारी सिटीज़ देखी, Modern cities कौन-कौन सी हैं एट प्रेजेंट में और एंशियंट नाम क्या था उनका। इसके बाद में हमने MP अंडर epic age में देखा कि मेनली रामायण और महाभारत का ज़्यादा इधर बोलबाला था, ठीक है। तो जो रामायण में मिथ, अकॉर्डिंग टू मिथ तुलसीदास जी ने क्या-क्या देखा वो सारी बात बताई। फिर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हमने, फिर लव कुश के बारे में बताया, फिर नेक्स्ट पॉइंट में आगे भी हमने बताया। फिर उसके बाद महाभारत के बारे में आया कि महाभारत में क्या-क्या देखा हमने। तो मेनली कुछ स्टेट्स थे, कुछ रीजन थे, जो कुछ लोग पांडव को सपोर्ट कर रहे थे महाभारत की लड़ाई में, कुछ लोग कौरवों को सपोर्ट कर रहे थे। उसके बाद हमने देखा महाजनपद एज। तो महाजनपद एज में MP से मेनली दो स्टेट आए, कौन से थे, एक अवंती है और एक छेदी है। सबसे पहले हमने भी छेदी महाजनपद के बारे में बात कर लिया, ठीक है। वैसे ओवरऑल जनपद कितने थे, 16 महाजनपद थे। अपने MP में दो ही हैं, छेदी और अवंती। तो हमने छे-, छेदी महाजनपद के बारे में आज बात कर ली। अपने अगले लेक्चर में हम बात करेंगे अवंती महाजनपद के बारे में। Thank you guys.